सब्सक्राइब कीजिए JadiButi Parichay चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, JadiButi Parichay चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक और वन औषधि लहसूड़ा के बारे में बताने वाले हैं। इसके कई सारे और भी नाम हैं जिनसे आपको उसका परिचय कराएंगे। उससे पहले हम आपसे कहना चाहेंगे इस वीडियो को पूरा देखिए, इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इसके नामों से अवगत कराते हैं। इसको हिंदी में लिसोड़ा बोलते हैं। इसको ज़्यादातर जो नाम देसी भाषा में इसको निशोड़े भी बोला जाता है। इसके अलावा भी कई सारे इसके नाम हैं, जैसे लहसूड़ा है, लसोड़ा है और बड़गूंद है, अली है, बउआर है। इसके अलावा इसको नकेरा भी बोलते हैं, कार्डिया और लीबिया के नाम से भी जानते हैं।
तो जैसा
जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो निशोड़े हैं ये सूखे हुए हैं और ज़्यादातर जो प्रयोग किए जाते हैं वह सूखे हुए ही होते हैं। और ये चीज़ें जो हैं जो गीली होती हैं इसका अचार भी डाला जाता है। लिसोड़े का अचार डलता है, काफ़ी स्वादिष्ट होता है और पौष्टिक भी होता है। इसके अगर स्वभाव की बात करें तो इसका जो स्वभाव होता है गर्म व खुश्क होता है। और इसकी मात्रा की बात करें तो इसकी नौ दाने से पंद्रह दाने तक इसकी एक जो है नॉर्मल मात्रा होती है। अगर इसके छाल का उपयोग करते हैं तो इसकी जो छाल की मात्रा होती है वो पचास से सौ ग्राम तक होती है। और फल का जो शरबत अगर लेते हैं तो उसकी जो मात्रा होती है वो दस से बीस ग्राम होती है। अगर इसके स्वाद की बात करें तो इसका जो स्वाद होता है पके हुए फल का स्वाद मीठा होता है और हजमदार होता है। इसके अलावा इसके अगर लाभ की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं निसोड़ा जो है ये दो किस्म का होता है और इसमें जो एक बड़ा लिसोड़ा जिसको बोलते हैं, एक छोटा लिसोड़ा जो अभी आप देख रहे हैं छोटा लिसोड़ा होता है। आप पिक्चर देख सकते हैं यहाँ पर जो हरे निसोड़े होते हैं वे भी आप इसमें देख सकते हैं आ, कैसे दिखते हैं। बात करें इसके लाभ की तो ये जो पर, दोनों ही प्रकार के जो लिसोड़े होते हैं, निसोड़े जिसको बोलते हैं, ये दोनों ही प्रकार के कच्चे फलों का अचार डाला जाता है और पके फल की सब्जी भी बनाई जाती है। इसके अलावा इसके कई सारे प्रयोग हैं। इसके मर्दाना कमजोरी में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जुकाम खांसी में इसका प्रयोग किया जाता है। जोशांदा जो बनता है जिनमें सात आठ दवाइयाँ होती है, मुलैठी वगैरह खत्मी, ये सब सात आठ दवाइयाँ होती हैं। उसके बारे में आगे बताएंगे विस्तार से। उसमें एक औषधि, उसमें आठ औषधियों में से एक ये निसोड़ा भी होता है और ये जोशांदे में बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग किया जाता है। इसके और भी कई सारे प्रयोग हैं, जैसे इसको गले की खराश में इसको प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जिन लोगों को नमोनिया रहता है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है।
और ये जो है पेट को सख्त, जिन लोगों का पेट सख्त रहता है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। यह मूत्र नली की सूजन को दूर करता है और छाती के जो रोग होते हैं उसमें बहुत अच्छा काम करता है। जिन लोगों को छाती से संबंधित या सर्दी से संबंधित जो रोग होते हैं उसमें आप इसका जो है लहसोड़ा सूखा और मुलैठी, उन्नाब, गुलबनफ्सा, बीदाना और सौंफ, इनका जो है क्वाथ बनाकर अगर पीते हैं तो छाती के रोगों में बहुत अच्छा काम करता है। ये छाती के समस्त प्रकार के रोगों को दूर करता है। इसके अलावा जिन लोगों की कांच निकलती है, कांच निकलने में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। बड़े लहसुड़ों की काली जो काली राख होती है उसकी बारीक पीस करके उसको गुदा पर लगाने से जो निकलने वाली कांच होती है वह बंद हो जाती है और अब वह अपने ठीक स्थान पर चली जाती है। इससे जो है अगर आप इसका लगातार प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ आप इससे ले पाएंगे। इसके अलावा मुंह के छाले में भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। मुंह के छालों के लिए इसका जब प्रयोग किया जाता है तो लहसुड़ा के जो कोमल पत्ते होते हैं उसमें दिन में कई बार उसको चबा करके उसका जो लुआब या जो मुंह में राल बनती है उसको जितनी देर तक हो सके मुंह में रोके रखे, उसके बाद मुंह को मुंह से वह निकाल कर थूक दे। तो ऐसा आप दो दिन करेंगे तो आप दो दिन में बिल्कुल मुंह के छाले से छुटकारा पा जाएंगे। और भी कई सारे इसके प्रयोग होते हैं और इसके ज़्यादातर नुस्खे भी बाज़ार में बने बनाए मिल जाते हैं। जैसे इसका नाम एक सपिस्ता भी है और सपिस्ता के नाम से बाज़ार में एक माजून आता है जिसे लोक सपिस्ता ख्यार समरी के नाम से आता है, लोक सपिस्ता के नाम से आता है। और भी कई सारे माजून और शरबत वगैरह आते हैं जिनमें इस लहसोड़ा या जिसने जिसे हम निसोड़ा भी बोलते हैं उसका इसमें प्रयोग किया जाता है। तो यह थी जानकारी निसोड़े के बारे में। आपको जानकारी कैसी लगी? इसके कई सारे और प्रयोग हैं जो आगे आने वाली वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे। आप पूरे अनुभूत योग जो हैं वो आपको इसी चैनल के माध्यम से बताए जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।
आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ऐसी और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहेंगे। अगर आपको किसी भी औषधि की आवश्यकता है तो आप हमसे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके उसको मंगा भी सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।